नया जानवर आया, नया कंटेंट आया, संभाला तो जाता नहीं है, बीमार हो गए सिर्फ टोपी ड्रामा होता है, व्यूज मिलने चाहिए बस, जानवर आते जाते रहेंगे, यही है इनकी सच्चाई। खुश आमदीद सलाम, मैं हूं mitti fied और आप लोगों ने टाइटल और थंबनेल देख ही पता लगा ही लिया होगा कि मेरी ये वीडियो जो है आम वीडियो से थोड़ी सी डिफरेंट है। और मैं आप लोगों को ये भी बताता हूँ कि मुझे आखिर ये वीडियो बनाने की क्या जरूरत पड़ी थी। तो रिसेंटली जैसे कि आप लोगों को पता है कि mitti fied unbiased news channel है और रिसेंटली एक न्यूज कवर की थी mitti fied ने, जो कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते होंगे। और मैंने कवर किया था कि shehr main dihat जो यूट्यूब वीडियोज बना रहे हैं उसके अंदर एनिमल अब्यूज कर रहे हैं और ये काफी टाइम से होता हुआ आ रहा है और काफी टाइम से mitti fied इस चीज को कवर भी करता हुआ आ रहा है, क्योंकि ये सच था इसलिए mitti fied आप लोगों को दिखा रहा था। और ये किस तरह सच था आगे मैं आप लोगों को वीडियो में बताता हूँ, तो इसलिए वीडियो के एंड तक लाजमी देखना, क्योंकि इसी से आप लोगों को इनका असली चेहरा पता लगेगा कि ऊपर ऊपर से तो ये वीडियोस में काफी ज्यादा सॉफ्ट स्पोकन बने होते हैं, लेकिन असल में इनकी स्ट्रेटेजी है क्या और ये कितने ज्यादा फेम और पैसे के भूखे हैं। अब हुआ ये कि mitti fied ने जब ये न्यूज कवर की, जो कि ऑब्वियसली पब्लिक न्यूज थी और काफी लोगों को नहीं पता थी, तो mitti fied का काम था कि लोगों तक पहुंचाना है। तो shehr main dihat के एक ओनर सबतैन, जिसका नाम आप लोगों को पता होगा, उसने क्या किया, इनसिक्योरिटी में जैसे हर इंसान करता है, सच को छुपाने के लिए उसने mitti fied के फेसबुक और इंस्टाग्राम से बगैर बताए वो जो पोस्ट वहां पर मौजूद थी ये न्यूज के रिलेटेड, वो उन्होंने रिमूव करवा दी। हालांकि इनकी वो वीडियोस रिमूव होनी चाहिए जिसके अंदर ये साफ साफ एनिमल अब्यूज कर रहे हैं और उसके बावजूद भी यूट्यूब इनको चलाने दे रहा है वो वीडियोस, क्योंकि ये सिर्फ तो मैस रिपोर्ट से ही बंद हो सकता है। अब हुआ ये कि shehr main dihat ने बगैर कॉन्टैक्ट किए mitti fied को कॉपीराइट भेज दी और वो पोस्ट जो है वो रिमूव करवा दी दोनों प्लेटफॉर्म से, और जिसकी वजह से वो अकाउंट जो है वो रिस्ट्रिक्ट भी हो गए थे। लेकिन उसका मसला नहीं है, बेसिकली यहाँ पे सच को छुपाने की कोशिश की जा रही है कि किस तरह वो एनिमल्स को यूज करके व्यूज लेने की कोशिश कर रहे हैं, उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज हो रहे हैं वो भी मैं आप लोगों को आगे बताता हूँ। अब क्योंकि वो दोनों अकाउंट जो है वो रिस्ट्रिक्ट हो चुके हैं तो ऑडियंस तक वो सच्चाई नहीं पहुंच रही है जिस तरह पहले पहुंच रही थी। तो अब मैं बेसिकली आप लोगों को सारी सच्चाई इनकी बताता हूँ। पहले तो ये था कि अनबायस्ड होकर सिर्फ न्यूज देनी थी, लेकिन अब जो इन्होंने हरकत कर दी है उसके बाद आप लोगों को सच्चाई बताना जरूरी है। तो हर आए दिन इनका कोई ना कोई नया जानवर जो है वो या तो बीमार होता है, या तो मौत के करीब होता है, या तो मरते मरते बचा होता है। तो क्या ये एनिमल अब्यूज नहीं है? अब चूंकि हर बात को प्रूव करना लाजमी है तो आप लोग भी पूछ रहे होंगे mitti fied आप लोगों के पास क्या सबूत है, क्या आप असल में जल रहे हैं या वाकई सच बोल रहे हैं? तो वो भी प्रूफ मैं आप लोगों को भी दिखाने लगा हूँ। Point number one, using wild animal for views. तो फेम बेसिकली इनको इतना चाहिए कि पहले इन्होंने छह कॉन्स्टेंटली वीडियोस अपलोड की एक ही टाइटल और थंबनेल के ऊपर, यानी कि पहली वीडियो थी मिनी जू में हमारा लायन आ गया, दूसरा शयान को लायन से मिलवा दिया, बहुत डर रहा था। अगली में ब्लैकी को लायन से मिलवा दिया, ब्लैकी डर गई, लायन का फेस सूज गया, मुसाफा गुस्से में आ गया, फासा को आज new collar belt and chain पहना दी, डेयर कंप्लीट, लायन को किस कर दिया, ब्लैकी को लायन से मिलाया, ब्लैकी डर गई। अब यहाँ भी आप लोग देख सकते हैं कि तीसरी और आठवीं वीडियो सेम है, सेम टाइटल है। और जब इनको पता लग गया कि कंटेंट जो है वो खत्म हो गया तो इनको याद आया कि वाइल्ड एनिमल है ये, और इन्होंने वापस से उनको वापस कर दिया, क्योंकि इनको ऐसा फील हो रहा था कि उनका एनिमल उन्हीं की लेना शुरू हो गया, तो उन्होंने वापस भेज दिया। तो उसके बाद एक और वीडियो बनाई जिसका टाइटल था अलविदा मुसाफा, जिसके अंदर बेसिकली वो यही बात एक्सप्लेन कर रहे थे कि उनके अपने मोहल्ले वाले भी इस चीज के खिलाफ हैं कि आप वाइल्ड एनिमल को क्यों रख रहे हैं, और वो मना कर रहे थे रखने से, यानी कि या तो ये कवर अप स्टोरी थी या फिर सच था। लेकिन अगर सच था तो अब इनको लायन रखने की क्या जरूरत पड़ी, और अगर झूठ था तो इसका मतलब व्यूज लेके उन्होंने वापस लायन भेज दिया। अब आप लोग जान के बड़ा हैरान होंगे, सिर्फ यही नहीं है, पूरे चैनल में आधी से ज्यादा वीडियोस जो हैं वो शहर के ड्रामों से भरी हुई हैं। अब उन ड्रामों के डायरेक्टर भी ये खुद हैं और एक्टर भी ये खुद हैं। टाइटल लिखते हैं लायन ने आज हमला कर दिया, पता नहीं क्या हो गया इसे।
इसके बाद दोबारा से एक लायन लेके आते हैं जिसका नाम दोबारा से मुफासा रखते हैं और वो लायन जो है वो चार दिन के बाद ही मर जाता है और उसकी भी वीडियो बना के ये अपलोड करते हैं सिर्फ व्यूज के लिए। जैसा कि आप लोग वीडियो में देख सकते हैं कि वो कितना पहले दिन हेल्दी और फिट था, लेकिन सच तो ये है कि Shehr Main Dihat वाले इन दो भाइयों से वो संभाला ही नहीं गया और उसको फिर फेम के लिए यूज करके उसके ऊपर बीमारी का बहाना लगा के या तो उसको प्रोफेशनल किसी डॉक्टर के पास लेके जाते फिर कोई बात होती, लेकिन उन्होंने जानबूझ के अपने पास रख के मार दिया क्योंकि इनको कंटेंट चाहिए था। अब इस पे हिसाब जो है ना तो यूट्यूब ने लिया ना कानून ने लिया, लेकिन अल्लाह तो लेगा। और ऐसी बात है कि वही बेहतर जानता है, इसके अलावा कोई नहीं जानता है। मेरा तो काम है आप लोगों को सच बताना और वही बेहतर जानता है कि किसकी नीयत क्या होती है और ये लोग कितना जुल्म कर रहे हैं एनिमल्स के साथ। अब जब मुसाफा उसके बाद मर गया तो एक महीने बाद ये दोबारा से शेर का बच्चा लेके आ गए जिसको उन्होंने स्कार का नाम दे दिया और वो अभी तक ठीक है। लेकिन फिर भी उसके बाद क्या हुआ मैं आप लोगों को बताता हूँ। एक वीडियो अपलोड करते हैं जिसका टाइटल रखते हैं लायन को मिनी जू ले आया और सब परिंदे डर गए। तो रिसेंटली जो मैंने पोस्ट कवर किया था तो क्या वजह थी कि मुझे वीडियो बनानी पड़ गई, आप खुद ही वीडियो देख लें।
तो तुम्हारे पास बहुत ओए स्कार स्कार छोड़ दे।
अब इसमें आप गौर से देखें कि रैबिट्स का जब ऊपर प्रॉपर स्पेस बना हुआ है छत पे, तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि इस बीमार रैबिट को मिनी जू में प्लॉट करने की क्या जरूरत थी, वो भी एक वाइल्ड प्रेडेटर की मौजूदगी में जहां के ऑब्वियसली खतरा था। और उसके बाद भी ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे थे और लड़ाई को बढ़ा चढ़ा के दिखा रहे थे, जिससे ये प्रूव करते हैं कि ये सारा कुछ व्यूज के लिए कर रहे हैं। और बेचारे रैबिट को भी जब कॉन्टेंट इनको मिल गया उसके बाद इन्होंने बचाया, तो क्या ये एनिमल अब्यूज नहीं है? अभी तक तो आप लोगों को इतना समझ आ ही गया होगा कि इस चीज का जवाब ही हाँ है। और दोबारा से मैं इस चीज को दोहराना चाहूंगा कि जितना लोग अपने आप को मासूम शो करते हैं ये उतने ही दोनों तेज और चालाक हैं और ये नहीं चाहते कि कोई इनको एक्सपोज करे इनकी स्ट्रेटजी पे, और ना ही इनको कोई बुरा के और ना ही कोई इन पे लीगल एक्शन ले, जो कि तीनों चीजें बनती हैं। लेकिन ये किसी को बोलने नहीं देते हैं। लेकिन mitti fied ने वो चीज कवर की और इन्होंने स्ट्राइक दे के उसको रिमूव करवा दिया। लेकिन जो भी है स्ट्राइक आती रहे या जो भी है, मैं आप लोगों को सच प्रोवाइड करता रहूंगा। इसके अंदर जो मेन सेकंड पॉइंट मैं आप लोगों को बताने लगा हूं कि लोग भी इनसे इन्फ्लुएंस हो रहे हैं एनिमल अब्यूज के लिए, क्योंकि उनको लगता है कि इससे व्यूज आते हैं। अब वैसे तो आप देखें तो बहुत से लोग इनके सेम आइडिया से इंस्पायर होकर मिनी जू बनाने लग गए हैं, यानी कि उनके प्रायर कोई आइडिया नहीं है कि किस तरह जो है वो एनिमल्स का ख्याल रखते हैं, बस वो इस आइडिया को फोकस कर रहे हैं क्योंकि एनिमल अब्यूज करके वो भी व्यूज लेना चाहते हैं। वो सारे लोग Shehr Main Dihat से इंस्पायर होकर सिर्फ पैसों को देख रहे हैं और व्यूज को देख रहे हैं। मोस्टली चैनल आप लोगों की स्क्रीन पर इस वक्त आ रहे होंगे। और कुछ टाइम पहले ऐसा ही कोई पोस्ट जो है मेरी नजर के सामने से भी गुजरा जिसके अंदर मिनी जू बनाने के लिए इन्वेस्टमेंट लोग मांग रहे थे और पाकिस्तान में इस ट्रेंड को लाने वाले Shehr Main Dihat ही हैं। इन जैसे हजारों और लोग हैं जो यही करने की कोशिश कर रहे हैं। बस इन लोगों ने बचपन में Shehr Main Dihat की तरह चूजे पाले होंगे और अब ये चाह रहे हैं कि उनकी तरह मिनी जू भी बना लें। इवन तो चूजों को भी इन्वायरमेंट चाहिए होता है वरना वो भी मर जाते हैं। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि किस तरह इन्होंने पंद्रह से बीस एनिमल की स्पीशीज के दरमियान में अपनी अटेंशन जो है वो स्कैटर की हुई है, यानी कि birds, parrots, rabbits, dogs, cats, horse, fishes, cow, ducks, goats, pigeon, llama, lion, peacock, chicken, eagle, owls and camel. अब आप हिसाब लगाएं कि ये कितने टाइप ऑफ एनिमल्स हैं और एक से जिससे व्यूज इनको आ रहे होते हैं सिर्फ ये उसी पे फोकस करते हैं और ये इंटेंशनली अपने एनिमल्स को मारते हैं। एक ही छोटी सी जगह पे इन्होंने इतने ज्यादा एनिमल्स को रखा हुआ है जो कि उनके इन्वायरमेंट भी नहीं है, यानी कि लायंस को साथ, डॉग्स को साथ, कैट्स को साथ। और इवन ये जानबूझ के, जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया कि एक बीमार रैबिट को अपने लायन के सामने लेके आ गए, ये बेवकूफी नहीं है, ये जानबूझ के किया गया है। और कल इन्होंने mitti fied की पोस्ट रिमूव करवाने के बाद अपनी स्टोरी में ये शेयर किया, आप सब दुआ करें कि मिनी जू के लिए बाकी प्लॉट भी जल्द से जल्द मिल जाएं, फिर इंशाल्लाह और मजीद जानवर और परिंदे मिनी जू में आएंगे। तो मैं इस चीज को दोबारा से रिइटरेट करना चाहूंगा कि कहने का मकसद ये है कि ये सच था, इसलिए उन्होंने इस चीज को चुप करवाया है। और जितने भी लोगों ने अभी तक वीडियो देखी हुई है जानते हैं कि अब सच्चाई इनकी क्या है। और इवन जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि लोग इनसे इंस्पायर होकर इनके टॉपिक्स पे वीडियोस बना रहे हैं, जैसे एक बंदे ने अपना जू जला दिया इन्हीं की तरफ से इंस्पायर होके। तो खैर मैं अब इस वीडियो की तमहीद बांधता हूँ और अपना रिस्पॉन्स देता हूँ और रिक्वेस्ट करता हूँ आप लोगों से भी और Shehr Main Dihat से भी। मुझे वैसे तो ज्यादा डिटेल में जाना था क्योंकि मेरे पास काफी ज्यादा एविडेंस मौजूद थी, लेकिन मैं सिर्फ जल्दी में ये चीजें कवर कर रहा हूँ क्योंकि ये चीजें कवर करना बहुत जरूरी थी। मेरी किसी के साथ दुश्मनी नहीं है, लेकिन मेरी किसी के साथ दोस्ती भी नहीं है। मैं सिर्फ वही चीज आप लोगों को प्रोवाइड करूंगा जो सच्ची होगी और अनबायस्ड होगी, चाहे किसी को अच्छी लगे या ना लगे। और इन यूट्यूबर्स को भी चाहिए कि ये सच सुनने की ताकत रखें और इंस्टेंट के दूसरे क्रिएटर्स जो कि इनकी सच्चाई बता रहे हैं उनको स्ट्राइक मारने की कोशिश करें, ये अपना कंटेंट खुद ठीक करने की कोशिश करें, लोगों को एंटरटेन करें लेकिन साथ में एजुकेट भी करें, मिसगाइड मत करें और स्पेशली व्यूज के लिए सिर्फ टोपी ड्रामा मत करें। और अगर इस वीडियो के बाद mitti fied और Shehr Main Dihat के दरमियान में कोई मामला दुरुस्त होते हैं और वो अपनी स्ट्राइक जो है वो इंस्टाग्राम और फेसबुक से वापस ले लेते हैं और अपना कंटेंट भी सही कर लेते हैं जो कि वाकई यूट्यूब की कंटेंट पॉलिसी के भी खिलाफ है, और थोड़ी सी रिपोर्ट्स के बाद इनका चैनल बैन हो सकता है, तो I am sure कि इनकी ऑडियंस जो है वो भी इनको अप्रिशिएट करेगी और हम भी इनको अप्रिशिएट करेंगे। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो मैं आप लोगों को इनकी पूरी डिटेल वीडियो बना के एक एक चीज बताऊंगा। तो अब आप लोग इस सारे के बारे में क्या सोचते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आज के लिए मेरे पास यही एक्सपोज था, मैं आप लोगों से मिलता हूँ अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।